नमस्कार दोस्तों, मारेवा ऑनलाइन क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। जय हिंद। आज हम मध्य प्रदेश सामान्य अध्ययन के अंतर्गत मध्य प्रदेश की राज्य व्यवस्था को पढ़ेंगे और हम देखेंगे कि मध्य प्रदेश की राज्य व्यवस्था की किस प्रकार से इसमें प्रश्न बन सकते हैं जो हमारे एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण होंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि जिस प्रकार भारत में एक संसदीय व्यवस्था है, उसी प्रकार राज्यों में भी शक्तियों का विभाजन किया गया है और संसदीय व्यवस्था को अपनाया गया है। और राज्यों में विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका ये तीनों मिलकर राज्यों की राज्य व्यवस्था को चलाते हैं। तो यदि हम बात करें राज्यों की विधायिका की, तो मूल रूप से यदि सामान्य शब्दों में इन्हें समझें तो राज्य की विधायिका अर्थात वह जो राज्य में राज्य के लिए विधि बनाने का या कानून बनाने का कार्य करे, चाहे वो यातायात से संबंधित हो या वर्तमान में जैसे वैश्विक महामारी कोविड है और कोविड 19 से लेके यदि मध्य प्रदेश सरकार अपने राज्य में किसी विशेष प्रकार के नियम कानून चाहती है तो एक पूरा उसे विधि बनानी पड़ेगी और वह विधि कहाँ बनाएगी, तो अपने विधानमंडल में बनाएगी, जो कि राज्य का विधायिका कहलाता है। ठीक है, तो विधि बनाने का कार्य कौन करेगी? राज्य की विधायिका करेगी। राज्य की कार्यपालिका का कार्य होता है कि वो विधायिका द्वारा बनाए गए विधि को अपने राज्य में लागू करे, उसका क्रियान्वयन करे। तो विधियों को लागू करने का कार्य किसका है? कार्यपालिका का है। और जो न्यायपालिका होगी, ये जो विधि बनाई गई है विधायिका द्वारा और कार्यपालिका द्वारा लागू की गई है, इस पे यदि कोई डिस्प्यूट होता है, विवाद होता है और वह विवाद न्यायालय में पहुंचता है तो न्यायालय उस विधि पर व्याख्या करता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि जो राज्य की राज्य व्यवस्था है उसकी शक्तियों का विभाजन राज्य की विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका में किया गया है। यदि हम इसमें देखें कि राज्य की विधायिका के अंतर्गत क्या-क्या आता है, तो राज्य की विधायिका के अंतर्गत आर्टिकल, संविधान के आर्टिकल 168 के तहत विधानमंडल के गठन का प्रावधान किया गया है। और विधानमंडल किससे मिलकर बना होता है? जिस प्रकार हम देखते हैं कि केंद्र में संसद होती है और संसद, संसद, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा इनसे मिलकर बनी होती है। उसी प्रकार राज्यों में विधानमंडल होता है और विधानमंडल राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद से मिलकर बनता है। परंतु यह कंपलसरी नहीं है कि प्रत्येक राज्य में विधानमंडल में विधान परिषद भी हो। केवल राज्यपाल और विधानसभा से भी विधानमंडल बन सकता है। और हम देखते हैं, हमें विदित है कि मध्य प्रदेश में विधान परिषद नहीं है। इसका मतलब मध्य प्रदेश का विधानमंडल केवल राज्यपाल और विधानसभा है और मध्य प्रदेश के विधानमंडल में केवल कितने सदन हैं? एक सदन है, विधानसभा। और दूसरा सदन हो सकता था विधान परिषद, लेकिन दूसरा सदन तो विधान परिषद है नहीं। तो मध्य प्रदेश में कैसा विधानमंडल है, यह प्रश्न कई बार पूछा गया है। मध्य प्रदेश में एक सदनात्मक विधानमंडल है जिसमें केवल क्या है, विधानसभा, विधान परिषद मध्य प्रदेश में नहीं है। फ्रेंड्स, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि मध्य प्रदेश में कुल कितने राज्यों में विधान परिषद है। हालाँकि मध्य प्रदेश में भी निरंतर विधान परिषद के गठन की मांग चल रही है। इसके बाद हम देखते हैं कार्यपालिका। तो राज्य की कार्यपालिका या मध्य प्रदेश की कार्यपालिका की बात करेंगे तो इसमें वो लोग होंगे जो विधायिका द्वारा बनाई गई विधि को लागू कराएँगे और इसके अंतर्गत आते हैं मूल रूप से मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री की मंत्री परिषद, मंत्रालयों का सचिवालय एवं उनके सचिव, साथ ही साथ यूपीएससी, राज्य लोक सेवा आयोग के चयनित अधिकारी। तो ध्यान रखना है राज्य की कार्यपालिका के अंतर्गत कौन-कौन आ रहे हैं। फिर राज्य की न्यायपालिका, जिस प्रकार हम केंद्र में देखते हैं, संघ की न्यायपालिका में देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट होता है, उसी प्रकार राज्य की न्यायपालिका में जो सर्वोच्च न्यायालय होता है वो हाई कोर्ट होता है। तो पूछ सकते हैं राज्य की न्यायपालिका का सर्वोच्च न्यायालय कौन है? हाई कोर्ट, उच्च न्यायालय। और जब वहाँ देखते हैं तो वहाँ पर हमें उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट संघ में। लेकिन हाई कोर्ट के साथ साथ राज्य की न्यायपालिका का प्रमुख अंग माना जाता है जिला न्यायालय को। तो अब हमें यह क्लियर है कि मध्य प्रदेश की राज्य व्यवस्था के अंतर्गत हमें किन किन चीजों को पढ़ना है। मतलब हम सबसे पहले पढ़ेंगे मध्य प्रदेश की विधानसभा के बारे में, मध्य प्रदेश के राज्यपालों से संबंधित तथ्य, जैसे मध्य प्रदेश में पहले राज्यपाल कौन थे, पहली महिला राज्यपाल कौन थी, कार्यवाहक राज्यपाल कौन-कौन रहे हैं, किस राज्यपाल का कार्यकाल सबसे लंबा रहा है, वर्तमान में राज्यपाल कौन है, और विधान परिषद तो मध्य प्रदेश में है नहीं। फिर उसके बाद हम देखेंगे मुख्यमंत्रियों के बारे में कि मध्य प्रदेश में पहले मुख्यमंत्री कौन थे, सबसे लंबे समय तक के लिए मुख्यमंत्री कौन थे, किस किस मुख्यमंत्री के कार्यकाल के दौरान राष्ट्रपति शासन भी मध्य प्रदेश में लगा, सबसे कम कार्यकाल किसका, किस मुख्यमंत्री का रहा, किस मुख्यमंत्री के काल में भोपाल गैस कांड हुआ, किस मुख्यमंत्री के काल में फूलन देवी ने आत्मसमर्पण किया, किसका कार्यकाल सबसे लंबा रहा। यह प्रश्न आते रहते हैं एग्जाम में, पीएससी और vyapam के एग्जाम्स में यह प्रश्न बनते रहते हैं और हम इन टॉपिक्स को पढ़ते नहीं हैं, हमें ध्यान से पढ़ना है। फिर मध्य प्रदेश के मुख्य सचिव कौन रहे हैं, पहले कौन रहे हैं, वर्तमान में कौन है, कौन कौन रहे हैं, उनका सबका हम लिस्ट देखेंगे। और मध्य प्रदेश में हाई कोर्ट कब यह गठित हुआ, मध्य प्रदेश हाई कोर्ट की कितनी खंडपीठ है, एक नवंबर 2000 से पहले कितनी खंडपीठ थी, इन सब जानकारियों को हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे मध्य प्रदेश की विधानसभा के बारे में। यदि मध्य प्रदेश विधानसभा की बात करें तो हम सबसे पहले ऐतिहासिक तथ्यों में देखते हैं कि ब्रिटिशर्स ने जिस सेंट्रल प्रोविंस का गठन किया था, मूल रूप से नागपुर महाकौशल वाले जो क्षेत्र थे इन पर अधिकार किया था और यहाँ पे सेंट्रल प्रोविंस का गठन किया था अंग्रेजों ने। यहाँ पर पहली बार 8 नवंबर 1913 में एक विधान परिषद की स्थापना की गई थी। तो ध्यान रखना है, सेंट्रल प्रोविंस में विधान परिषद की स्थापना कब की गई, तो 8 नवंबर 1913। और उसके बाद सेंट्रल प्रोविंस विधान परिषद में पहला निर्वाचन कब हुआ था, तो पहला निर्वाचन हुआ था 1937। आप इंडियन हिस्ट्री में भी हम पढ़ते हैं कि 1937 के चुनाव हुए थे, तो इसी समय सेंट्रल प्रोविंस में भी विधान परिषदों में प्रथम निर्वाचन हुआ था। तो पहला निर्वाचन कब हुआ था यदि भारत मध्य प्रदेश के किसी क्षेत्र में, तो 1937 में, और सेंट्रल प्रोविंस में पहली बार विधान परिषद का गठन किया गया था 1913। लेकिन ये विधान परिषद है, हमें विधानसभा देखना है, लेकिन विधानसभा की पृष्ठभूमि यहीं से बन रही है। फिर यदि हम लोग देखें कि 1947 आजादी के बाद से लेके 1956, मतलब जब मध्य प्रदेश का क्या हुआ, गठन हुआ 1 नवंबर 1956। हमने पढ़ा है उससे पहले मध्य प्रदेश चार भागों में बटा हुआ था, तीन कैटेगरी थी, ए बी सी कैटेगरी थी और चार भाग थे। सेंट्रल प्रोविंस एंड बरार जिसकी राजधानी नागपुर थी, फिर मध्य भारत जिसकी राजधानी ग्वालियर इंदौर थी, विंध्य प्रदेश जिसकी राजधानी रीवा थी और भोपाल। तो इनमें क्या संख्या थी विधानसभा सीटों की, तो सेंट्रल प्रोविंस एंड बरार में 184, मध्य भारत में 79, विंध्य प्रदेश में 48 और भोपाल में 23। और ये जो संख्या है सीटों की, यह कुल संख्या होती है 334। तो आपसे पूछ सकते हैं 1 नवंबर 1956 से पहले मध्य प्रदेश में कुल विधानसभा सीटों की संख्या कितनी थी, 334 थी। और यदि देखा जाए कि किस क्षेत्र में कितनी थी, तो सेंट्रल प्रोविंस एंड बरार में 184, मध्य भारत में 79, विंध्य प्रदेश में 48 और भोपाल में 23। ये याद थोड़ा सा आप रखिएगा, पूछ सकते हैं, अलग-अलग भी पूछ सकते हैं, एक साथ भी पूछ सकते हैं। अब हम देखते हैं कि मध्य प्रदेश की विधानसभा में 1956 से वर्तमान तक की स्थिति में क्या परिवर्तन हुए और विधानसभा में सीटों की स्थिति क्या रही है। तो सबसे पहले हम मध्य प्रदेश विधानसभा की सीटों की स्थिति देख रहे हैं, फिर हम मध्य प्रदेश विधानसभा देखेंगे कि आखिर विधानसभा किस भवन में पहली बार लगी थी, वर्तमान में किस भवन में लग रही है, मध्य प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष कौन रहे हैं, पहले अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, प्रोटेम्प्ट स्पीकर, इनको भी हम देखेंगे। अभी सीटों की संख्या देख रहे हैं। यदि हम इसमें देखें तो मध्य प्रदेश में जो सबसे पहले 1956 के बाद जो पहली विधानसभा का गठन हुआ वो 1 नवंबर 1956 को हुआ।
और यह जो पहली विधानसभा थी, इसका कार्यकाल 1 नवंबर 1956 से 5 मार्च उन्नीस तक रहा। और इस समय जो सीटों की संख्या थी, मध्य प्रदेश की पहले विधानसभा में सीटों की संख्या 288 थी। मध्य प्रदेश में जो पहले निर्वाचन हुए वो 1957 में हुए, उन्नीस में हुए। ध्यान रखिएगा, मध्य प्रदेश में पहले निर्वाचन कब हुए? 1957 में हुए। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि भारत में पहले निर्वाचन कब हुए थे, ठीक है। और मध्य प्रदेश में प्रथम निर्वाचन कब हुए? 1957, जो कि द्वितीय विधानसभा के लिए थे, क्योंकि पहली विधानसभा का गठन तो एक नवंबर 1956 को ही हो गया था, ठीक है। और जो मध्य प्रदेश के गठन के बाद जो पहले निर्वाचन हुए वो 57 में हुए, और यह द्वितीय विधानसभा थी, और इसका कार्यकाल जो था 1 अप्रैल 1957 से 7 मार्च 1962 तक रहा। और इसमें सदस्य संख्या कितनी रहेगी? 288 रहेगी, जिसमें एससी के लिए 43 और एसटी के लिए 54 सीटों को रिजर्व रखा जाएगा। इसके बाद हम देखते हैं 1976 में मध्य प्रदेश विधानसभा सीटों की कुल संख्या दो सौ छियानवे हो गई थी और 1999 आते तक, 1999 आते तक इन सीटों की संख्या हो गई थी 320 प्लस वन, अर्थात ये जो वन है ये एंग्लो इंडियन है, एंग्लो इंडियन की नियुक्ति जो कि राज्यपाल द्वारा राज्यों में की जाती है। तो 320 प्लस वन। लेकिन हुआ क्या, जब 1 नवंबर 2000 को मध्य प्रदेश का विभाजन हुआ, पुनर्गठन हुआ, तो इस स्थिति में मध्य प्रदेश में जो विधानसभा सीटों की संख्या बची वो कितनी? टू थर्टी प्लस वन बची। और इसमें एससी के लिए 35 और एसटी के लिए 47 सीटों को रिजर्व रखा गया। तो फ्रेंड्स, वर्तमान तक की स्थिति में भी मध्य प्रदेश में जो कुल विधानसभा सीटों की संख्या है वो है 230 प्लस वन और एससी के लिए 35 और एसटी के लिए 47 सीटों को रिजर्व रखा गया है। तो फ्रेंड्स, अब हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे मध्य प्रदेश विधानसभा के बारे में और मध्य प्रदेश विधानसभा अध्यक्ष, उपाध्यक्षों के बारे में। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आप लोगों के सपोर्ट की मुझे बहुत आवश्यकता है। बहुत बहुत धन्यवाद।